बिस्मिल्ले रख्मानी रहीम स्टूडिन आज हम डिस्कास करेंगे टेस्टिंग हाइपॉसिजों पॉपुलेशन रिग्रेशन कोफिशेंट अबाउट बीटा के लिए एक्जामपल तो एक्जामपल हम लेंगे स्टूडिन हमारे पाइग्जामपल जो हैं कैसे हमने सॉल्व लेनी है कि अगर आपको प्रैक्टिकल एक्जामपल आजाती है टेस्टिंग हाइपॉसिजों से रिलेटेड अबाउट दे रिग्रेशन कोफिशेंट बीटा बीटा से तो आपने उसको कैसे सॉल्व करने हैं अब हम वह सॉल्व करके देखेंगे तो स्टूडिन फर्स्ट तो स्ट्रिंग ञति हमैरे और नाट पास होता है कि मने बनाने होते हैं जो के हमारे पास होता है H0 भी गिवन होता है H1 भी गिवन होता है आपको जो questions में majority गिवन होते हैं वो आपके पस null alternative hypothesis गिवन होते है जैसे कि उन्होंने बोला कि जो हमारे पाफ बीटा है is greater than 0.5 है तो alternative hypothesis आपको क्या गिवन है greater than 0.5 आपको गिवन है तो हम क्या ले लेंगे beta is less than or equal to 0.5 मतलब इसके गिवन है क्यूंकि उन्होंने question में हमें का है कि हमने beta लेने is greater than 0.5 तो ये इसके against null hypothesis आगे hypothesis आपके ready होगे then second step हमारे पास क्या होता है कि level of significance student level of significance अगर तो question में given है तो good है अगर question में given नहीं है दब भी हमने confused नहीं होने आपने क्या ले लेना है 0.05 जो है वो ले लेना है level of significance थर्ड step जो हमारे पास होता है वो आपके पास होता है test statistics जिसमें हमने क्या बताना होता है अपने formula को clear करना होता है कि हम कौन सा formula अपनी situations को देखते हो यूज करेंगे तो हमारे पास जो formula होता है वो b minus beta not and s b आपके पास use हो रहा होता है अब beta not तो आपके पास 0.5 given है और degree of freedom जो हमारे पास given होती हो क्या है n minus 2 अब हमरे पास next जो four steps होता है उसमें हम क्या करते हैं computation कि हमने अपनी values को compute करना होता है अब student देखें आपके पास each and every situations is given है ठीक है beta not तो आपके पास होगे 0.5 b हमने find करने तो regression में आपने b find किया हो इसका formula क्या होता है n summation of xy minus summation of x summation of y and and summation of x square minus summation of x whole square यह आपके पास आगी है beta values अब आपको values जो यह summation of xy की values गिवन है n आपको given है 10 ठीक है इसी तरह आपके पास summation of x गिवन है summation of y and each and everything आपको questions में given दे दिया आपने उन values को इस formula में put करना है और put करके जो आपका answer आएगा मैं सिर्फ वह लिख रही हूँ 0.6 double 5 0.6 double 5 जो है वह आपका answer आजएगा कौन सा answer आजएगा मेरे पस बी की values आपके पास आजएगी अब student हमने find करने है this one ठीक है अब हमें क्या required है यह चीज़ हमने find करनी है जी sb के लिए जो हमें majority confused भी का रही होती है तो sb के जो values है न वह हमारे पास क्या होती है s y x and summation of x minus x bar का whole square यह हमारे पास under root यह हमारे पास क्या आज़ाती values अब summation of x यह तो आप easily find कर लोगे summation of x minus x bar का whole square यह मारे पास क्या होता है summation of x square minus summation of x का whole square divided by n तो जब आप इसे calculate करोगे इसमें values बूट करोगे simple तरीके से और आप calculate करोगे तो आपके पा value है जाज़ेगी two one six zero values आपको given one है आपने सिर्फ formulas माइं में रखने हैं अगर आपको formulas अच्छे तरीके से आते हैं तो इसमें आपको कोई किसी किसम की confusion नहीं होगी अब student यहां तक तो हमने find कर ली अब हमने find करने s y x को हमने find करने s or y x अब इसका formula हमारे पास क्या होता है इसका इसका फार्मूला होता है y minus y head का square and minus two अब हमने summation of y minus y head find करना है तो यह हमारे इरिग्रेशन में भी पढ़ाता कि जो y minus y head का whole square होते हैं किसके इकोल होता है हमारे पास होते हैं जी हमारे पास होता है summation of y square minus a summation of y minus b summation of xy अब देखिए इसमें आपके पास तमाम चीज़ गिमें summation of y square उन्होंने question में given दिया हुए बी आपने already find किया हुए भी हमारे पास कहा है यह हमारे पास b है ठीक है and summation of y be given estimation of y जहां confusion कहा होगी हमें a नहीं given a हमने fine करना है तो अगर आपको b given है a पता है x bar पता है y bar पता है इस mission of x divided band यह भी find कहा है तो एक ही value आपके पास आजेगी हमारे पस क्या values आजीगे आप पुट करें इसमें values हमारे पास यह आजीगे 250 10 यह x bar के लिए आपके पास आजेगी 4.04 आपके पास आजेगी अब आपने इसमें पुट करना है जब आपके पास जो answer आएगा वह आपके पास जो answer आएगा वह आपके पास answer होगा जी 2.578 आपके पास answer आगे अब आपने simple अपनी values को formulas में put करना है तो मैं आपको formulas में put करके बिताती हूँ आपकी values देन आपने इसे solve करना है तो values अब आप put करो अपने formulas में हमेरे पास sb की values आएगी वो क्या आगी two point यह जो फार्मूला मैंने लिखे इसकी जगह मैं values पूट कर रही हूँ आपके पास क्या आगे है 2.5578 जहां आपके पास क्या आगे है 2160 आपने इसे solve किया तो आपके पास values के आगे 0.55 अब हमने simple जो हमेरे पास t distribution given थी जिसमें हमने fine करना था जी बी माइनस बीटर नॉट तो बी की value हमेरे पास क्या था है 0.655 है बीटर नॉट हमें given था question में 0.5 और यहां आपके पास values क्या आगी है 0.055 तो जो आपके पास calculate value आएगी ने वो आएगी 2.82 आपके पास क्या आगी है values क्या हमने critical region कैसे find करने तो critical region मैंने आपको situation बताई हुई थी कि अगर आपके पास critical region जिस तरह हमारे पास आ जाता है जी alternative g greater than हमें दिया गया था greater than तो हम भी t की distribution greater than के लिए use करेंगे alpha by 2 and n-2 and this one is हमारे पास क्या आजएगा t alpha by 2 हमारे पास क्या है 0.05 आजएगा sorry alpha by 2 नही तो हमारे पास one way सिर्फ greater than अगर equality होती तो देन हमने alpha by 2 यूज करना था अब हमारे पास क्या आजएगा and हमारे पास क्या आजएगा जी 8 ठीक है 10 में से तो 1.86 अब आप देखें conclusion में कि आपकी जो values है वो लाइ करी है in the critical region जा in the acceptance region जाए critical region अब देखें हमारी जो वैलियो जाए student वो है 2.82 2.82 जो लाइ करी है वो लाइ इसमें नहीं करी बलके से अपर रहे इसमीन falls in critical region तो यह हमारे पास क्या करी है falls in critical region so we reject H-node तो हम क्या करेंगे reject H-node कर देंगे because यह हमारे पास critical region में आ रहे है तो हम इसको कहेंगे reject H-node I hope student आपको मेरा lecture पसंद आया होगा अगर फिर भी किसी किसम की problem हो तो आप मुझे discuss कर सकते हैं तब तो के लिए लिए लाप